और नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका इस य्योटीब्टी चैनल सरवन्ज क्लासेस में चाorton आप लोगँ को आप लोगो ओंसे नहीं हो पा रहे टी क्योंकि आपलों को पहले वी चर्चा कर दिये थे कि आप लोगों यहां क्लास को सब्सक्राइब करने अब क्लास क चलती रहेगी और मैं आप कोसिज करूंगा कि History optional के लिए भी VCS क्लास आप लोगं के लिए लानने का प्रियास करेंगे ठीक है और आप लोगं को अब PCS में कोई तरीके से सोचने की ज़वरत नहीं है और IS के लिए भी PT के लिए आप लोगं को सोचने की ज़वरत नहीं होगा इसलिए आप लोग class को continue कीजिए, regular तरीके से कीजिए, इसका notes बनाईए, ताकि कहीं भी दिखकर न हो, और authentic book आप लोगों को चर्चा कर चुके हैं, तो चलिए दोस्तों, अब एक नए अनुभव के साथ, नए संस्थान से, आज से हम लोग अपनी class को प्रारंब करेंगे, और medieval history जो आम लोग के चल रही थी, आप कोशिस करेंगे कि आप लोग की class जो है, regular होती रहे, ठीक है, अब आप लोग की class जो है, मुखरजी नगव से हो रही है, ठीक है, तो अब आप लोग को जवरत है, कि आप लोग भी मेरा support कीजिए, और हम भी आप लोग को support करें, और आप लोग का class पुल रूप से free हमेशा के लिए चलता रहेगा, PCS के लिए, ठीक है, अब जो है, आप लोग को दिल्ली आने की जरुरत नहीं है, आप जहां भी है, घर बैठे, दिल्ली की तैयारी free में कर सकते हैं, जहां भी है, ठीक है, तो अब आप लोग की class जो है, पुल रू की नगर से आप लोग की class जो है, free में continuous चलती रहेगे, PCS के लिए, यहां तक की IS के लिए भी आपको अप सोचने की जरुरत नहीं होगा, ठीक है, चलिए, तो हम भी अपने नए नए चीजों को सीख करके, अपनी अनुभब को भी आप लोग के बीच सेयर करेंगे, ठीक है, यहां पर class stable करने में, वक्त लग गया, ठीक है, चलिए दोस्तों, तो हम लोग चर्चा कर रहे थे तुगलक वंस में, फिरूज सा तुगलक को हम लोग पढ़े थे, फिरूज सा तुगलक के काईद के बारे में देखे थे, फिरूज सा तुगलक ने कई सारे के नर भी भाग किया था, लेकिन इसने कई सारे काईद किया, तो दोस्तों, इसको वास्त्विक रूप से मतलश्वरी, इसको जो है, तुगलक सल्तनात काल का अकबर भी कहा जाता है, लेकिन इसने वास्त्विक था, तो यह है दोस्तों, इसने धर्म के आधार पे सत्ता का संचालन किया, धर नहीं तो दोस्तों अगर इतिहास ऐसे कईकले कुछ युदो तुगलग के बार वन्स की जो सत्ता है यह तेरोसो बीट से चौदा सचवदा कर दोस्तों लेकिन अपने जीवन हम लोग चैस्टा करशे करें उसके बाद आया फिरोस सा तुगलक और तो देखिए तुगलक वन्स में सबसे पहले गयासुहत तुगलक उसके बाद फिरोससा तुगलक के बाद जो है गयासुद्दीन के तुगलक साद्वित्ति आया था ठीक है और इसकी कोई उपलब भी नहीं है दोस्तों यह बिल्कुल आयोग सासक था कई सारे तुगलक में इसके बाद जो सासक आयोग सासक थे और आपको पता एक MBT की गलती के कारण से जो है दक्षिन भारत में विजय नगर और वहमनी समराज की अस्थापना हो चुकी थी इसका समराज जो है सिमेट करके रहा गया था ठीक है और फिरोसा तुगलक के बाद जो कई सारे सासक आय वो बिल्कुल आयोग रहे और उसकी आयोगता का मतलब की फाइदा भी जो है तेमूर लंग ने उठाय जो तेमूर का अक्रमन हुआ तो ठीक है तो गयासुदिन तुगलक सा 388-89 तक रहा था ये जो है 388-89 तक रहा इनकी कोई उबलभी नहीं ठीक है और फिरोसा तुगलक क एक इसके बाद को आयो है अभू बच्रसह आया था आशे का जो यह इनकी इनकी भी कोई उपलब्धी नहीं है 389 से नभे तक है और इसकी भी कोई उपलब्धी नहीं है ठिक है और अबुबट्र सादुईत के बाद नसरुद्Քरिन मुहमदaty त्रिक्ति सासक बना नसिरुद्दीन मुहमद सा त्रिक्ति सासक बना ठीक है और इसका जो सासंकार है यह 1390 से लेकर के 1394 तक है और इसके बारे में कहा जाता है कि इसकी जो मृती हुई थी यह मदपान करनाे से हुआ था ठीक है नसिरुद्दीन मुहमद सा उसके बीए जाते बना नसिरुदीन स happiest थीक़ा हम फंस आया था इसका शासंकार दो-तीर महिने का थे इसलिए कई सारे इसके बारे में चर्चा भी नहीं करते हैं। उसके बाद आया था एक शासर नसिरुद्दीन महमूद सा। इसको नसिरुद्दीन महमूद सा। इसको नसिरुद्दीन महमूद सा। इसको नसिरुद्दीन महमूद सा। इसको नसिरुद्दीन महमूद भी कहा है और आप लोग को कई बार इतिहास में चर्चा कर चुके हैं कि जब एक अयोगता के कारण हर लोग उसका हमेशा फाइदा उठाने का प्रियास किये तो इसी के समय कहा जाता है इसके समय इसका एक गवर्नर था खिज्र खां इसने इसका फाइदा उठाया था इसके समय यह बिल्कुल आयोगता सब्सक्राइब कहा जाता है कि नस्रीदूर महमूद के समय में समय कि और इसे इसके समय आप्रियह करेंगे तो रहाने तेमूर नंग को सपोर्ट कर दिया और इसकी सपोर्ट के कारण कहा जाता है कि तेमूर लंग ने लगभग दिल्ली को सिर्फ छोड़ा था दोस्तों उसके बार जो है सारे के सारे छेत्र को जीत लिया सिर्फ दिल्ली को मतलब छोड़ दिया दिल्ली को मतलब नहीं जीता बाती पूरे छेत्र को दिल्ली को में जितना भी वन्स का जो सत्ता जो बचा था उन सारे को जीत करके वापस से लागया और वो छेत्र खीज रखा को दे दिया तेक है वह यहां सत्ता को वास्तुई करूप को नश्रुदिर महमूद की हत्या कर दिया क्योंकि यह बिल्कुल आयूब्द सा सकता दोस्तों और इसकी हत्या करके खीज रिखाने दिल्ली सल्तनत में एक नए वन्स की निव जाली जिसको हम लोग कहते हैं सैयद वन्स तो सैयद वन्स की अस्थापना किस ने किया खीज लेकिन सैयद वन्स को पढ़ने से पहले हम लोग दो वन्स को पढ़ेंगे हम चर्चा किये थे याद किजिए दोस्तों हम चर्चा किये थे कि जब तुबलक वन्स में महमद बिन तुबलक सासन में था तो उसके समय दक्षीन में दो वन्स की अस्थापना हुई दो वन्स की स्थापना हुई वैज्यंगर समराजी और वहमनी समराजी जो लगभग- realidade सम arenưởng तक शाम हम दूप पढ 살ाएं वैज्ञों समराजा और सम्राज को ढूप से चाल dal बाहुत शारे क्षा सचा होती है दोस्तों दक्षिन भारत के इतिहास को लेकिन यहां से कोसिस करेंगे कि पूरा का पूरा विजय नगर समराज बहमनी समराज को पूर्ण रूप से क्लियर कर दें ठीक है चलिए अब हम लोग मैट के साथ इसको चलता है करेंगे देखिए देखिए तो विजय नगर समराज और बहमनी समराज की अस्थापना को हम लोग देखते किस परकार से विजय नगर और बहमनी समराज की अस्थापना हुआ पहले उसको हम लोग देख लेते हैं तो चलिए विजय नगर समराज विजय नगर एवन बहमनी समराज की अस्थापना देखें विजय नगर एवन बहमनी समराज की अस्थापना देखें दोस्तों चल्चा की एक अप लोग तो जब दिल्ली सलतनाथ में महमद बिन तुगलक यानि M.B.J. मतलब की सासन में था तो दिल्ली सलतनाथ का सबसे प्रहालिखा सुल्तान था मौहमद बिन तुगलक और वो जो है कहीं-कहीं सलतनात काल में सबसे अधिक समराज का व किस्तार भी उसी के समय हुआ और सब्सेदिक विद्रों भी MBT के समय नहीं हुआ एक सकंद दोस्तर तो जिस समय मुहमद बिन तुगलग दिल्ली सतनत का सासर था तो यहां कि यह दोस्तों उस समय दक्षिर भारत की इस्तिति क्या थी थोरा सम्मेप में हम लोग चर्चा कर लें पर चाहिए के यहां पर आपका गूडावरी नदी उप क्रिष्चन नदी आहां पर ध bipartisan में यहां पर एक राजी हुआ पर देव गिरी यहां पर कुन सा राजी था देवगिरी में生न्में क्रिष्चन नदी के दरशीन में यहां पर बसा ह और यहां पर एक राज बसा हुआ था यहां पर एक राज था होईसल और दक्षिन में चेर चूल और पांड केरल में आपका यहां पर चूल यह तीन वंस था यह अपका उरिशा में जाज नगर कहा गया है यह अपका वरंगल तेलंगना में पड़ता है यह इस्तिधी था अब आप लोगों को चर्चा किये थे आप यह बत्राइब गरी को जीता था और तो पूरे उत्तर भारत को जीता अगर दक्षिन बहुत को बहुत लेकिन उसमें क्या सोचा कि दक्षिन में रखा और राख्षीन भारत को अपर्टेक रूप से कंच्रोल में रखा और क्योंकि जब जब मतलब रूप इसके समय जाने अब दिल्ली से दक्षिन जाने में छे मैना तीन मैना का समय लगता था और जब मतलब दक्षिन भारत को सासक जीबते थे अजीब करके आते थे तब तक दक्षिन में बिद्रोव हो जाता था ठीक है क्योंकि उस समय परिवहन बेवस्ता बेदर नहीं थी जिसके कारण से होता लेकिन M.B.T. ने क्या सोचा कि दक्षिन भारत को भी परत्यक्ष रूप से कंच्रोल में रखना है जिसके कारण से उसने दिल्ली से राइधानी को पडिवर्तित करके देवगिरी का नाम उसने क्या रख दिया था दोलताबाद रखा दोलताबाद और उसने दोलताबाद को दोलताबाद को राइधानी बना करके दक्षिन को उसने परतिक रूप से सध्यमतिक्ष कि जून की महिना था दक्षिन भारत में गर्वी पढ़ती है जून की महिना में था ठीक है और जिसके कारण से सभी के सभी तुर्कों को समस्या होने लगी सब के सब दक्षिन को छोड़ करके भागने लगा और राइधानी क्या हो गया और सफल हो गया ठीक है उसका अध्यान क्या हो गया और सफल ह सप्रापना को पर दिली गए दोलता बाद से जब फिर धिली गए तो MBT ने क्या किया उसका चचेरा भाई था बहाउद्दीन गुर्शस्प ठेक है बहाउद्दीन गुर्शस्प बहाउद्दीन गुर्शस्प को उसने क्या किया करनाटक का सुवेदार बना दिया ठेक है यहां का परता है करनाटक यहां का सुवेदार तो MBT का चचेरा भाई था बहा उद्दीन गुर्शस्प उसका चचेरा भाई था बहा दे गुर्शस्प बहाउदीन गुर्शस्प को उसमें क्या किया करनाटक का सुवेदार बना दिया और दक्षिन में बिद्रो कर दिया जब दक्षिन में बिद्रो कर दिया जब दक्षिन में बिद्रो कर दिया तो दक्षिन में एक छोटा सा राज था कामपिली के पास भाग करके चला गया था यानि कि कामपिली काहिं दो अधिकाली था हरी हर एवण बुक का अब देΧर का ये दो अधिकाली था हरी दुन्हों को क्या करवाया स्विकार करवाया को कंप AAB करके इसको इसे का ट्रवाइब स्विकार करवाया स्द। में जितने भी राज थे वारंगल चुर्चिल पांध होईसल देवगरी सब के सब राजियों ने बिद्रो करना प्रारंब कर दिया तब एंबीटी के पास जो है कोई चारा नहीं बचा दोस्तों ठीक है और पिछले क्लास में भी हम लोग चर्चा कर लिये थे जब एंबीटी को पढ़े थे तो कहा जाता है कि जब सब दक्षिन के सब राजियों ने बिद्रो कर दिया तो एंबीटी ने फिर एक अदूरदवसिता वला काम किया अदूरदवसिता का मतलब यह हो गया दोस्तों उसने क्या किया हरिहर और बुक्का को काईद करके रखा था इसी तोनों के संजक्षन में एंबीटी ने दक्षिन में सैना भेज दिया यानि कि हरिहर और बुक्का को नेत्रित करता बना दिया और दक्षिन में में जब बिद्रों को दबाने के लिए हर न बुक्का को भीज दिया के जिए जम हर हर न पिद्रोग हो गया इसकी कारण चे हरी हर और बुका के नित्रित में M.B.T. ने सैना भेजा, जब सैना भेजा हरीहर और बुक्का के नित्रेत में, तो हरीहर और बुक्का जो है, अभियान की आदक्षिन में, अभियान करने के लिए दोनों गया, ठीक है, दोनों जब मतलब सैना जब गया उसके नित्रेत में, हरीहर और बुक्का के नित्रेत में रिहार अर्भुक्का जब कामपिल पहुचा तो कामपिल में जाकर के ये खुद के खुद जोए विद्रोही बन गए, खुद बागी बन गए खुद बागी बन गए अर इन्ही संदी दोनों ने मिलंकर के करनातक में ही एक नए राजी की अस्थापना किया विजए नगर भास्यकार थे सायन याद रखिएगा वेदों के भास्यकार वेदों के भास्यकार भास्यकार कुन थे सायन ठीक है ध्यान दिजेगा जब MPT ने हर्यार और बुक्का को दक्षीन भेजा था बिद्रों को दबाने के लिए हर्यार और बुक्का जब दक्षीन आया बिद्रों को दबाने के लिए तो उसी समय सायन से इसकी मुलगवात होती है। सायन में क्या करता है हर्यार और बुक्का को कहता है कि आप फिर से अपना सुध्धि करन करके Netherlands से हिंदू धर्म आसकते हैं तो सायन ने कहा कि आप जो है डक्षन में एक नए राज की निवपर लो हिंदू राज के नीव जालो तो इसी के कहने पर हर्यार और बुका ने वर्तमान के करनातिक में कुनिशी के नीव डाला 1336 िसवी में वीज़ाइश नगर राजी की नीव डाला 1336 िसवी तो याद रखेंगा सायन की नेतरित में इसको जो हिंदु धर्म परिवर्टित गया है तो देखिए हर्यार और बुक्का चलिए इस प्रकाल से दक्षिन में विजय नगर समराज की निव डाला आप लोगों को समझ में आया होगा दोस्तों एक बार से विजन कर दें जब दक्षिन भारत को पर्त्यक्ष कंच्रोल में लेना चाहता था तो उसने देवगिरी में ही उसका चचेरा बहाई ता बावदिन गुर्सस्प ठीक है उसने जो है मतलब करनाटक का वो सुबेदार था उसने वहाँ विद्रो कर दिया कामपनी के सहयोग से और विद्रो करके जब विद्रो किया तो MPT ने सैना भेजा विद्रो को दबाने के लिए तो विद्रो को विद्रो को दबाने के लिए MPT ने फिर से हरियर और बुक्का के नित्रित महीं सैना भेजी और हरियर और बुक्का दक्षीन में जाकरके खुद विद्रो ही बन गए और दक्षीन में एक नए राज की निप डाली विजय नगर लाज जी ठीक है इस परकार से और इसी समय कह पस्चीन दक्कन, दक्कन का मतलब दक्षीन में जो हैंने दोस्तों मतलब दक्कन का पाठ्थार है कुछ अलग concept है, लावा से निर्मिन चत्तान हुआ था, ठीक है, अग्षीन भारत में एक समय ज्वाला मुखी फूटा था, ठीक है और उस ज्वाला मुखी के लावा से जित यहां यहां दख्षिन में उसको दक्कन-पर्देश कहा जाता है, तो आप लोगों को चर्चे कर देख को विजेय-नगर संुम्राज के निज को कि लादीं है, विजेय नगर दोल distortion में, वेसे धकिन में उत्तर में पस्चिमीदकन में एक और व्यक्ति था उसका नाम था अमिरान ए सहर यहां का एक अधिकाड़ी था पस्चिमी दक्कन यह महराष्ट का सहर्द इसको साधा भी कहा जाता है इस पोस्ट को इसका मतलब होता है सव गाउं का कर्वसुले वाला दिकानी और इस पोस्ट पे उस समय बैठा हुआ था उस समय बैठा हुआ था जफर खां जफर खां इस पोस्ट पे उस समय यहां पे कुण था पस्टमी दक्कन में मतलब जफर खां के पास सव गाउं का कर्वसुले वाला यह अधिकारी था यानि कि बरा साथ छेत्र का यह अधिकारी था इस ने इस विद्रू का फाइदा उठा करके ठीक है 1336 में और जफर खां के द्वारा 1346 या 47 में ठीक है जफर खां ने उस सव गाउं को स्वतंत्र करके एक नए राजी की नीव डाला इसने अपना नाम रखा अलावदीन हसन बहमन सा इसने अपना जफर खाने अपना नाम क्या रखा अलावदीन हसन बहमन सा इस नाम से ठीक है इस सव गाउं को इसने स्वतंत्र करके एक नए राजी की नीव डाली सुप 1346 से 47 इसमी के आसपास कुन सा राज बहमनी समराज और यही राज अब देखिए तो यह जो आपका क्रिस्ना नदी के उत्तर में बहमनी राज क्रिस्ना नदी के दक्षिन में कुन सा राज हो गया क्रिस्ना नदी के दक्षिन में आपका विजय नगर समराज के नीव डाली गई ठीक है और यह जो आपका गोदावरी नदी के भारत पूरे इलाका में दुही राज अब बजेगा कि बहमनी सम्राज और विजय को सब्सक्राइब को पढ़ेंगे बीजय नगल सम्राज को पढ़ेंगे तो चलिए tapping Yap विजय नगल सम्राज के इसकी अस्थापन उत्तर भारत प्रत कुन ए मुहमद बिंथ तुगला मु मुहमद बिंथ ग्लद का संव 1325 से तो इसी के समय दोनों राज के निव डाला गया सिर्फ पॉसिंद एंबीटी के गलती के कारण से तो आप हम इन लोग इसको मिटा करके आप हम लोग पढ़ेंगे बिजैनेगर राज को ठेक है हुआ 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 आप लोग इसका नोट्स जरूर बनाएगा दोस्ता आप लोग को फिडियाप मिल जाएगा टेलिग्राम ग्रूप में जोड़े हैं आप लोग टेलिग्राम ग्रूप में जोड़े हैं सर्वन जीएस क्लासेश के नाम से टेलिग्राम ग्रूप बना हुआ है उसमें आप लोग को डेली पिडियाप मिलता रहेगा जो टॉपिक पढ़ाई होगी उस टॉपिक का पिडियाप आप लोग को मिलता रहेगा ठीक है तो आप लोग नोट्स में बनाएंगे इसका यह बेसिक चीज़ें आपको सब दिन काम मा आएगा PCS एक्जाम रहे या कोई भी state PCS इद या UPSC में फिकाम आएगा चालिए तो आब हम लोग पंढ़ेंगे विजय नगर समराज बिजाएनगर सम्राज इसकी अस्थापना कब किया गया तेरो सो च्छी आलीस साइटालीस में तेरो सो च्छी आलीस में इसकी अस्थापना हुवी और यह चला च्छा तीज में 1336 में और यह चलेगा 1565 इसमी तक लगभग 300 साल तक यह चला था दूस्तों आगे भी छोटे छोटे राज इसमें आते रहे तो बिजय नगर समराज बिजय नगर सहर की नीफ जाला गया उसी में मतलब बिजय नगर सहर कहां था करनातक में वही पे जिस राज के स्थापना हु उसमें कई सारे वन्स आएंगे थेक है तो चलिए तो इसको आप लोग मैट में बनाने का प्रयास किजिएगा देखिए आप लोग इसको अब सिर्फ आप से दक्षिन भारत का मैट में बनाएंगे देखिए तो अब यहां पे आप लोग ध्यान दखिएगा यह आपका गोदावरी नदी ठीक है यह आपका क्रिश्ना नदी और दक्षिन में आपका कावेरी नदी क्रिश्ना नदी जो है इसी के एक साही का है तुंग भद्रा नदी जो दो नदी से बनता है तुंग और यह आपको करिशना नदी इन डौनूं के बीच खेत्र है दो नदियों के बीच का यह कहाता है इस राईचूर का दौाब कम राईचूर का दौाब कहा जाता है का और यहां पे आपका कुन सा राज हूं गया यहां उत्तरौं को बाहमनी राज, हम देक्थ को पहले पाढ़ेंगे बिजय नगन को, सहल की नीब के बशक्षा करें नाप्र में के सब्वसूत है। तो देखिए विजय नगर समराज कहां पे था वर्दमान करनातक वर्दमान करनातक में है करनातक यहां पे विजय नगर सहर की नीव डाली गई थी और इसी सहर को केंद्र बना करके इसने हरहर और बुपका ने एक नए राज की नीव डाली जिसको हम लोग विजय नगर तो इ यह दो भाई थे दो भाई थे और इसने रायधानी कहां बनाई थी रायधानी कहां बनाई विजय नगर को इसकी तीन रायधानी रही विजय नगर समय समय पर इसका रायधानी चेंज होता रहा इसने सबसे पहले बिजय नगर को रायधानी बनाई यह बिजय नगर करनाटक में पड़ता है उसके बाद दूसरी रायधानी उसने अनेगुंडी बनाई दूसरी रायधानी अनेगुंडी और एक रायधानी इसने बनाई थी ति कि झाइधानी तिंगे धीकशन अब देखिए भीजे नगर की जो सबसे पहले जो सासक करने कुन रहा साशक मतलब बुखका बाद में सासक बनेंगे जब हरिहर सासक बना तो इसके सहायक के रूप में बुक्का काम कर लाए थे तो देखिए तो उसकी रायधानी हो गया जो सबसे तो कहा जाता है कि हरिहर ने जो बिजैनगर में पहले वन्स की नीव डाली उसको कहते हैं संगम वन्स संगम वन्स हरिहर और बुक्का का पिता का नाम था संगम और इसी है अपने पिता के नाम पर एक नए वन्स की नीव डाली जिसको विजैनगर संगराज में संगम वन्स की देखिए तो विजैनगर संगराज में चार वन्स वेसा संगिया तो चारों वन्सों को लिख लिजिए विजे नगर समराज में चार वंस आया, सबसे तहले इसमें आया संगम वंस, उसके बाद आया सालू वंस, सालू वंस के बाद तिसना आया तुलू वंस, और चौथा में था अरविदू वंस, और विदू वंस, ये चार वंस ने विजे नगर समराज में सासर किया, सबसे पहले कुन सा वंस आया, संगम वंस, संस्था पर हरिहारेवं भुका, हरिहारेवं भुका, चलिए तो हम लोग अब पढ़ेंगे विजे नगर समराज में पहला वंस, संगम वंस के बाद तो किसी भ को परते हैं उसके जानकारी का स्रूत को परते हैं ठीक है कि करुद यह कि हम लोग आप मतलब संगाम की जानकारी का स्रूत को हम लोग आज पर लेते हैं दोस्तुं कि देखे विजयन अगर समराज में सबसे पहला वंस आया संगम वंस संगम वंस और संगम वंस के जानकारी के स्लोथ हम लोग इसके परते हैं जानकारी के स्लोथ देखें शंगम वंस के किसी वंस के जानकारी का तीन स्लोथ होता है एक तो होता है पुरा तत्विक श्लोथ दूसरा में आए पस्ता हित्यक श्लोथ और तीसरा में होता है आपका विदेशी यात्री का विबरांद विदेशी यात्री का विबरांद यह तीन स्लोथ होता है तीनों को हम लोग देखते हैं पुरा तात्मिक स्लोथ सहित्यक स्लोथ और विदेशी यात्री का विबरांद तीनों को हम लोग यह करके चर्चा करते चलिए तो हम लोग पुरा तत्पीक स्रोथ और साहित्यक स्रोथ के हम लोग चर्चा करते हैं ढहिए साहित्यक स्रोथ में एक कुष्टक है एफलेदा है ट्पीयदा इमपायर में एक कुष्टक है यह फोर गेदा इंपायर इसका लेखक है सेवेल इसका लेखक कुन है सेवेल इसमें जो है बिजय नगर समराज की मतलब उलेखाता है इसमें जो है इस स्वाहित में बिजय नगर का लेखाता है एक पुस्तक है आमुक्त माल्यद इसका लेखक कुन है इसको लिखने वाले है क्रिष्न देव राय और इसकी भासा तेलगू है और इसमें से विशद रूप से इस पुस्तक में आमुक्त माल्यद में इसकी अगा आमुक्त रूप से विजय नगर सम्राज की प्रसासमılar की चरचा की गई है विजय नगर सम्राज की प्रसासम की चरचा विशद रूप से अमुक्त माल्यद में मिल्ती है अगर हम पुरा तात्मिक सुध में बुका के समय का एक अभिलेख प्राप्थ हुआ है उस अभिलेख में इसकी चर्चा है तो बुका के समय का एक महिला सती होने का उलेख समय में माल गोरा नामक महिला है इस पर महिला महिला माल यह इसलिए चेंगा रहे है देव्रायद्विति के समय का 1424 और 1425 इस भी का एक अविलेख पाया गया है जिसमें दहेंज पर्था को अवयधाने एक बताया गया है कानुन के खिलाफ बताये गया है तो दूसरा अविलेख प्राप्ठ हुआ है देव्रायद्विति के समय का जो 1425 का है और इसने इसका जो अविलेक पाया गया है इसके अविलेक में दहेज प्रथा को कानुन की खिलाप बताया गया है और वैधानिक बताया अगर समराज और बहमनी समराज में आये थे ठीक है तो चलिए विदेशी यात्री का विबरान को अगर हम लोग चर्चा करें तो देखिए विदेशी यात्री का विबरान विदेशी विबरान में एक इंपर्टेंट वेक्टी है अब्दुरज्याग Aug देव राय दृत्री समय विजय नगर्डब़ान में आया था यह कम आया था है 1443 इसमें जी समय बिजय नगर का शाषक कुन था देव राय द्वित्तिए अब्ढू रज्ञाट 1443 में देवर साभ र्जय गानु देवराय द्वित्तिए और विजय नगर चे में वर्णं करते हुए लिखा है इनाव ने बिजय नगर की समरे धी को देख करके यहां के सहर को देख करके इसने लिखा है इसने वर्णन किया है कि बिजय नगर जैसा सहर इसने कहा है बिजय नगर जैसा नगर न तो इस पिर्थवी पर कहीं हमने देखा है नहीं कहीं देख सुना है इसने कहा है कि बिजय ये सम्रेद्धी की बात करता है इसका मतलब विजए नगर का बियाने करता था आतिक मैश्मरणे न करता है या आने विजथी अमने उसके बाता है करते बंढ़रर धुए नेुक्प सब्सक्राइना इंधिक करता ये नन्य को हम्तंदरी मार्क क्वेपार होता आक अब करन्त व्हें नगर वहुत सहां से उल्लिक दिया है इसने कहा है विजैनेवराई में एक सचीवालाई दीए फिकर य उल्लिक जो है D elles दूसरा विदेशी यत्रि हमस्का नाम है बार्बोसा ये पंद्रह सो आठ में आया था बार्बोसा ये कब आया था पंद्रह सो आठ में बार्बोसा पंद्रह सो आठ में और ये क्रिश्न देव राय के समय आया था उस समय साशक कुन था क्रिश्न देव राय क्रिश्न देव राय उस समय साशक था क्रिश्न देव राय ठ्रिक्रें इसने पहली बार साथिपर्था का उल्ले किया है, लेकिन इसने कहा है तो, आप देए उसे साथिपर्था प्रचलान में तो है , लेकिन इससाली पर्था बएके- उच वर्जुशzh वर्जुमें है इसने लिंगायतों चेंटियों ब्रहमनों में यह परचली नहीं था यानि उच्य संप्रदाय में परचली नहीं था निम्ले कोटी में परचली था उसके बाद एक विडेशी यात्री आया था पायस 1620 से 22 इस भी के बीच में आया था पायस इस रामे निखलेजेगा पायस 1620 से 22 ठीक है और यह भी पूर्टगाल का था और रिष्ण देव राय के समय यह भी पूर्टगाल का था और यह भी आया था क्रिष्ण देव राय के समय यह भी आया था ठीक है और इसने बिजय नगर की तुलना रोम से की है रोम उतना सम्रिद नगर दोस्तों उसकी तुलना इसने बिजय नगर से की है कहीं कहीं बिजय नगर मतलब कहीं कहीं सम्रिद नगर रहा है ठीक है उसके बा प्राइब दुर्गाध कुजा में नव दिन होता है इसमें नव रातरी की जो उल्लेग किया गया वर्द का भी धर्म ने प्रचलीत है ठीक है कि जब नवरात्री का अन्तिम दीन होता है उसमने जो मैं दुरगामा को बली चरहाई जाती है और उसको बहुत बड़ी मात्रा में हिंदूस्तान में बहुत ज्यादा प्रप्रच्लाब में है ठीक है और कि विजय नगर के परतिय kली में домой कि सिलफियों से संबंदित आर हार जिए सिल्फ का या जो मंदीिर बना हुआ है आप जाए नगर मतलब सम्राज का कीला घुमिये मंदिर घुमिये जितना बनाया है वह अलग-अलग सिर्फ कारों द्वारा बनाया गया है और बहुत ही भव्य है एक आस्मक है ठीक है चलिए चौथा पुथा में एक वैक्षी है नुनीज पूर्तगाल का ठाँ अच्चूत दिवौ राई के समय आया था यह भी पुर्तगाल का ठाइड के समय लैर अच्चूत दिव के समय बपाटवाम sika perdrick और एक मतलब था सीजर फैडरीक उसके बाद एक आया था नेकी तीम नेकी तीम देखें यह सीजर फैडरीक भी पुर्दगाल का था और ताली कोटा के यूद के बाद रहा था ये भी पुर्दगाल का था अर नेकित जिर्ण यह जूसका था और बहम्नी समराज में यह आाया था और उस समय जो है जो है विजयनगर समराज कर सा सत्था विरुपार्ष ध्वेतिय की यह यह सारे विधेश यात्री यहीं ततकtha ने दिए अगली क्लास से जो पहला वहों साटव करेंगे कि और आप लोग की kas जो साथ नहीं तरीके से ठीक है आप लोग के लिए और बहतर से बहतर करने का यहां से प्रियास करेंगे चलिए दोस्तों आज यहीं तक रहने देजे तब तक कि लिए आप लोग को बहुत-बहुत धन्यवाद थैंक यू